नमस्कार दोस्तों, आज मैं रीतिकाल का नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट भाग लेके आई हूँ, जिसमें उम्मीद है कि आप सब लोग रीतिकाल को अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। नंबर एक, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम नाटक किस रीतकालीन कवि द्वारा रचित माना है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रथम नाटक रीतकाल नाटक महाराजा विश्वनाथ विश्वनाथ सिंह द्वारा माना है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक बहुत बड़े आलोचक हैं। इन्होंने हिंदी साहित्य इतिहास नामक ग्रंथ की रचना की है। यमुना लहरी के रचयिता कौन है? यमुना लहरी के रचयिता ग्वाल कवि हैं। नेक्स्ट है, नौ नव रस तरंग के रचनाकार कौन है? तो नव रस तरंग के रचनाकार बेनी प्रवीण हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देव के किस ग्रंथ में रात दिन के भोग भोग विलास की दिनचर्या है? तो देव के अष्टयाम में जो है भोग विलास के रचना हुई है, इसमें भोग विलास का वर्णन है। नेक्स्ट पॉइंट है, रसिक मोहन का वर्ण विषय क्या है? तो रसिक मोहन का वर्ण विषय अलंकार निरूपण है। नेक्स्ट है, तुलसी भूषण के रचनाकार कौन है? तुलसी भूषण के रचनाकार रस रूप हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, तुलसीदास के ग्रंथों से उदाहरण छांट कर किस अलंकार ग्रंथ में दिए गए हैं? तो तुलसीदास के तुलसी भूषण से जो है तुलसी भूषण से उदाहरण छांट कर अलंकार ग्रंथ में दिए गए हैं। नंबर नेक्स्ट है, रस दर्पण के रचयिता का नाम बताइए। तो रस दर्पण के रचयिता सेवादास हैं। रस दर्पण के रचयिता सेवादास हैं। नेक्स्ट है, वृत्त विचार नामक छंद निरूपक ग्रंथ किसने लिखा है? वृत्त विचार नामक छंद निरूपक ग्रंथ किसने लिखा है? सुखदेव मिश्र ने वृत्त विचार नामक छंद निरूपक ग्रंथ लिखा है, सुखदेव मिश्र ने। नेक्स्ट है, राम सहाय द्वारा रचित अलंकार ग्रंथ कौन सा है? राम सहाय द्वारा अलंकृत ग्रंथ वाणी भूषण है। वाणी भूषण राम सहाय द्वारा रचित अलंकार ग्रंथ है। नेक्स्ट है, वृत्त तरंगिणी के रचनाकार का नाम बताइए। तो राम सहाय ने वृत्त तरंगिणी की रचना की है। राम सहाय ने वृत्त तरंगिणी की रचना की है। तरंगिणी। सहजो बाई किस काल की कवित्री थी? सहजोबाई रीतिकाल की कवित्री थी। नेक्स्ट है, रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि महाराजा विश्वनाथ सिंह कहाँ के राजा थे?
रीवा के, रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि महाराजा विश्वनाथ सिंह रीवा के राजा थे। नेक्स्ट है, रीतिकाल में राम काव्य परंपरा में रामाश्वमेध नामक प्रबंध काव्य की रचना करने वाले कवि कौन थे? रीतिकाल में राम काव्य परंपरा में रामाश्वमेध नामक प्रबंध काव्य की रचना करने वाले कवि कौन थे? यह मधुसूदन थे। ब्रजविलास के रचयिता कौन है? तो ब्रजविलास के रचयिता ब्रजवासी दास हैं। ब्रजविलास के रचयिता ब्रजवासी दास हैं। नंबर नेक्स्ट है, अन्योक्त कल्पद्रुम के रचयिता कौन है? अन्योक्त कल्पद्रुम के रचयिता दीनदयाल गिरी हैं। नेक्स्ट है, कौन सा कवि महाराजा शिव शिवाजी का पुत्र था? तो नृप शंभु जो है यह महाराजा शिवाजी का पुत्र था। नेक्स्ट है, कौन सा रीतिकालीन कवि अपने प्राकृतिक चित्रण के लिए सुविख्यात रहा? सेनापति। सेनापति ने जो है रचनाएं जो की है उसमें उन्हें प्राकृतिक का जो है वर्णन अधिक किया है, इसलिए यह प्राकृतिक चित्रण के लिए विख्यात हैं। नेक्स्ट है, भाषा भूषण में कितने दोहे हैं? तो भाषा भूषण में 212 दोहे हैं। भाषा भूषण में 212 दोहे हैं। नेक्स्ट है, मतिराम कृत ललित ललाम पर किस संस्कृत ग्रंथ का प्रभाव है? तो मतिराम कृत पर जो है ललित ललाम पर कुवलयानंद का संस्कृत ग्रंथ का प्रभाव है। नेक्स्ट है, रीतिकाल को अलंकृत काल नाम किसने दिया? तो मिश्र बंधु ने मिश्र बंधु ने रीतिकाल को अलंकृत काल नाम दिया है और रीतिकाल नाम जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया है। नेक्स्ट है, अन्योक्त कल्पद्रुम ग्रंथ के रचयिता कौन है? दीनदयाल। दीनदयाल अन्योक्त कल्पद्रुम के रचयिता हैं। नेक्स्ट है, बिहारी रत्नाकर किसकी रचना है? बिहारी रत्नाकर जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। बिहारी रत्नाकर जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। नेक्स्ट है, पद्माकर के जगत विनोद में कुल कितने दोहे हैं? तो पद्माकर के जगत विनोद में सात सौ इकतीस दोहे हैं। सात सौ इकतीस दोहे हैं पद्माकर के जगत विनोद जो उनकी ग्रंथ है उसमें। नेक्स्ट है, काली पहाड़ी नामक ग्राम किस कवि की जागीर के रूप में दिया गया था? काली पहाड़ी गांव जो है यह बिहारी को जो है जागीर के रूप में दिया गया था कि यह इनकी जागीर है। नेक्स्ट है, यूरोप में बिहारी सतसई के समकक्ष कोई रचना नहीं है, यह कथन किस आलोचक का है? यूरोप में बिहारी सतसई के समकक्ष कोई रचना नहीं है, कथन किस आलोचक का है? तो इस यह ग्रियर्सन ने कहा कि यार आ, जो है बिहारी जैसी रचना किसी ने नहीं, नहीं की है, यह ग्रियर्सन ने कहा है। नेक्स्ट है, आनंद रघुनंदन नाटक के रचयिता कौन है? तो विश्वनाथ सिंह जो है आनंद रघुनंदन के रचयिता हैं। नेक्स्ट है, बेनी प्रवीण की भाषा को आचार्य शुक्ल ने किसके समकक्ष बताया? बेनी प्रवीण की भाषा को आचार्य शुक्ल ने मतिराम के समकक्ष बताया है। नेक्स्ट है, बिहारी सतसई की अमर चंद्रिका टीका किसने लिखा है? तो बिहारी सतसई की अमर चंद्रिका टीका सूरत सूरत मिश्र ने लिखा है। सूरत मिश्र ने बिहारी सतसई की अमरचंद्र टीका लिखा है। नेक्स्ट है और लास्ट क्वेश्चन है, नैन पचासा ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो नैन पचासा ग्रंथ के रचयिता मंडन है। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए, जितना हो सके उतना शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।